आइए अब ये भी जान लेते हैं कि खबरों के दम पर कहाँ एक्शन रहेगा, नतीजे आ रहे हैं एंड ऑफ कोर्स बहुत सारे ट्रिगर्स हैं जिन पर फोकस करना है, लेकिन आइए सबसे पहले नतीजों पर ही फोकस कर लेते हैं। नुपुर हमारे साथ पूरी डिटेल्स लेकर जुड़ चुके हैं। नुपुर, पहले तो धनतेरस की शुभकामनाएं, जरा बताइए कौन से नंबर्स आए हैं कल, कैसे रहे हैं?
गुड मॉर्निंग, आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। और कल काफ़ी कुछ नंबर्स आए हैं, Bharti Airtel के साथ शुरुआत करते हैं। यहाँ पर नंबर्स आपको काफ़ी बेटर नजर आएंगे। इनफैक्ट इंडिया का जो कारोबार है वहाँ पर अच्छी ग्रोथ, स्ट्रॉन्ग ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। रेवेन्यू में करीबन साढ़े सात परसेंट की बढ़त आती हुई दिखी है। कामकाजी लेवल पर मुनाफा देखें तो ग्यारह परसेंट की स्ट्रॉन्ग ग्रोथ आपको यहाँ पर भी नजर आएगी। इनफैक्ट मार्जिन्स भी देखें तो करीबन 53 परसेंट के आसपास मार्जिन्स इस क्वार्टर में रहे हैं और मुनाफा देखें तो तीन हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़ के आसपास आते हुए दिखा है। एक्सेप्शनल लॉस है जिसकी वजह से हल्का इम्पैक्ट मुनाफे पे आते हुए दिखा है। इंडिया कारोबार में करीबन आठ परसेंट की ग्रोथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर आधार पर आते हुए दिखी है। आरपूस देखें तो वहाँ पर भी आपको ग्रोथ दिखेगी, 233 के पास पहुँचते हुए नजर आ रहे हैं। अ, करीबन दस परसेंट की बढ़त यहाँ पर भी दिखी और जियो से कंपेयर करेंगे तो बीस परसेंट के प्रीमियम पर आपको जो है कंपनी के आरपूस नजर आएंगे। एफ एन ओ से फेडरल बैंक के नतीजा है जहाँ पर बेटर देन एस्टिमेट्स नंबर नजर आ रहे हैं। एन आई में करीबन पंद्रह परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। मुनाफा देखें तो ग्यारह परसेंट की बढ़त यहाँ पर भी आपको दिखेगी। Gross N P A, net N P A में सुधार है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन देखें तो यहाँ पर हल्का दबाव आपको नजर आएगा। I G L stand alone numbers आपको नोट करने हैं, जहाँ पर रेवेन्यू में काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है, हालांकि ऑपरेशनल नंबर्स कमज़ोर दिख रहे हैं। मार्जिन दो सौ बेसिस पॉइंट से गिर के साढ़े चौदह परसेंट के आसपास आते हुए दिखे। रेवेन्यू में हालांकि पाँच परसेंट की स्ट्रॉन्ग ग्रोथ नजर आई है। कामकाजी लेवल पर मुनाफा आठ परसेंट से कमज़ोर होकर इस क्वार्टर में आते हुए दिखा है, लेकिन मुनाफे में देखें तो सात परसेंट की बढ़त आपको दिखेगी। काफ़ी सारे कैश के भी नतीजे। Aditya Birla Sun Life जहाँ पर रेवेन्यू में बाईस छब्बीस परसेंट की ग्रोथ है। कामकाजी लेवल पे मुनाफा देखें तो इकतीस परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर भी है। मार्जिन में एक्सपेंशन है और मुनाफा छत्तीस परसेंट बढ़कर इस क्वार्टर में आते हुए दिखा है। Ajanta Pharma जहाँ पे क्वार्टर टू में रेवेन्यू में पंद्रह परसेंट की बढ़त है और मुनाफा भी देखें तो दस परसेंट की ग्रोथ आपको यहाँ पर भी नजर आएगी। कल कल्पतरु प्रोजेक्ट्स जहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस है, रेवेन्यू में नौ परसेंट की बढ़त है। कामकाजी लेवल पे मुनाफा अठारह परसेंट बढ़कर आते हुए दिखा है। मार्जिन में इंप्रूवमेंट है, साथ ही साथ बोर्ड ने क्यूआईपी के जरिए हज़ार करोड़ रुपए जुटाने पर भी अनाउंसमेंट किए, जहां पे अब मंजूरी मिल चुकी है। यूनिकॉमर्स ई सोल्यूशन हाल ही में लिस्ट हुई कंपनी, क्वार्टर टू के नतीजे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तेरह परसेंट से रेवेन्यू ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। कामकाजी लेवल पे मुनाफा देखें तो साठ परसेंट की स्ट्रॉन्ग ग्रोथ यहाँ पर भी आती हुई नजर आई है। मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट आपको दिखेगा और मुनाफा भी देखें तो बाईस परसेंट की स्ट्रॉन्ग ग्रोथ यहाँ पर भी दिखी है। आइडिया फोर टेक्नोलॉजी जहाँ पे क्वार्टर टू में रेवेन्यू में छप्पन परसेंट की ग्रोथ है, हालांकि जो घाटा है वो भी इस क्वार्टर में बढ़कर आते हुए दिखा है। करीबन चौदह करोड़ का घाटा आपको इस क्वार्टर में दिखेगा।
चलिए, तो ये कुछ नंबर्स आए हैं, जब मार्केट खुलेंगे तो इनका रिएक्शन ज़रूर आज देखने को मिलेगा। लेकिन नुपुर, आज के लिए महत्वपूर्ण खबरें कौन सी हैं, ऑफ कोर्स ट्रिगर्स भी बता दीजिए।
आ, सबसे पहले Nifty में आज Adani enterprises, Adani port, Cipla, Maruti Suzuki के आज नतीजे आएंगे, तो यहाँ पर नज़र रखनी है। Canara bank, Concor, Marico, Voltas, SBI cards के भी आज आने वाले हैं नतीजे। और कार्गो टर्मिनल जहाँ पे नतीजे फंड जुटाने पर विचार किया जाएगा। सिग्नेचर टेक्नोलॉजी जहाँ पे ओपन ऑफर कोफोर्स का जो है वो आज से शुरू होगा, बारह नवंबर तक ये जारी रहेगा। प्राइस जो है वो चौदह सौ पंद्रह रुपये के आसपास की है। एक्सटेट इन्फोसिस में इंटरिम डिविडेंड इक्कीस रुपये का एडजस्टमेंट आज स्टॉक प्राइस में देखने को मिलेगा। आईपीओ के लिहाज से एफकॉन का आईपीओ दूसरे दिन करीबन थर्टी सिक्स परसेंट बढ़ते हुए दिखा है। आज इसका आखिरी दिन है। खबरों के लिहाज से फोकस डॉक्टर रेड्डीज पर है, जहाँ पे कंपनी ने भारत में क्रॉनिक कब्ज के इलाज के लिए पहली दवा लॉन्च कर दी है। काफ़ी पॉजिटिव खबर यहाँ पर कंपनी के लिए आती हुई दिखी है। प्रेस्टीज एस्टेट्स पर फोकस है। कंपनी ने बेंगलुरु में सत्रह एकड़ ज़मीन खरीदी है, चार सौ बासठ करोड़ में इस ट्रांजैक्शन को किया गया है। डीसीएक्स सिस्टम जहाँ पर सब्सिडरी को करीबन तीन सौ अस्सी करोड़ के नए ऑर्डर्स मिलते हुए दिखे, बारह महीनों में इसे पूरा किया जाएगा। बल्क एंड ब्लॉक डील में एचडीएफसी बैंक जहाँ पे सिटी ग्रुप ग्लोबल मार्केट्स ने करीबन पंद्रह लाख शेयर्स बेचे हैं, सत्रह सौ बावन रुपये के भाव, बयालीस रुपये के भाव पर ये ट्रांजैक्शन किया गया है, जहाँ पे आपको बायर्स में घिसालो मास्टर फंड जैसे नाम नजर आएंगे। और लास्ट में दीपक बिल्डर्स हाल ही में लिस्ट हुई एक कंपनी मैक्वेरी बैंक ने करीबन तीन लाख शेयर्स यहाँ पर जो है वो बेचे हैं। वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ के ट्रांजैक्शन पे, वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ के प्राइस पे इस ट्रांजैक्शन को किया गया है।